हाई गाईस केसे आप सभी तो दोस्तो विडियो में आपको देशी उपाई बताने वाला हूँ और बहुत असरदार है बहुत अच्छे से आपका वेट गेन होगा तो बने रहना इस वीडियो में अंतर जो भी आपको अच्छा टोपिक लगे आप वो कर सकते हैं मैं ऐसी यहां तक कि दोस्तों उनको खाया प्याबी बिल्कुल भी नहीं लगता है और उनका पेड़ भी खराब चलता रहता है जो भाई अपना वेट और मसल्स नहीं बढ़ा पाते हैं ऐसे लोगों के लिए आज मैं 100% नेक्ट्रल आयुर्वेथिक दवा जो कि आपका वजन और साइज इंतनी तेजी से इंकिरीज करेगी के आप भी यकिन नहीं कर पाएंगे तो चलिए बात करता हूँ उन आयुर्वेथिक दवा के बारे में वो क्या क्या चीज आपको लेनी है नम्मर वन यस्टी लोग के खास बंद है जिन लोग को भूख नहीं लगती खाया पिया पश्ता नहीं है और खाया पिया बोडिको लगता नहीं ऐसे सबी लोग अपना डाइजेस्टि सिस्टम सही करने के लिए वो यस्टी मैदूबा यूज कर सकते हैं इतना ही नहीं यह आपकी मसल इस्टें करें नहीं तो बहुत जरूरी है तो इसके अलावा भी इसके अंदर विटामिन just मैं ए एंड पाया जाता है जो कि बोड़ादर और बोड़िछ्टी रखने की लिए बहुत ज़रूरी होता है और ग्रूमिटी पोड़र जाते हैं वह उससे पहले आप सहतावर का यूज करते नमबर थी अश्वगंदा इसका इस्तमाल बोडी बिल्दिंग में बहुत जादा किया जा रहा है जो कि इस दवा का सबसे में काम बोडी में साइज बढ़ाने का होता है यह दवा किसी भी कंपनी के वेट गेनर सप्लिमेंट से भी कई ज्यादा बहतर है जो कि इतना साइज कि अब बात करते हैं इन तीनों मेंडिशन को लेना कैसे है रात को सोने से पहले एक गिलास मिल्क में पांच गिराम अश्वगंदा और पांच गिराम शेतावर पोडर लेना है आपको दूद के अंदर अच्छे से मिलाकर और उसके बाद एक टेबलेट येश्टी मदू का ले करें दो महिने में आपको पतले पन से छुटकारा मिल जाएगा और मसल साइज भी आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है दोस्तों इसको पंद्रे साल से उपर गा लड़का या लड़की कोई भी उपयोग कर सकता है चाहे वो एक्सोसाइज करते हों या ना करते हों ये शर आपको अश्वगंदा ऐसी कंपनी के लेना है जो बहुत अच्छी हो हमदर्द वालों की लेनी है आपको यस्टी मदू से तावल लेनी है आपको हमदर्द वालों की और डावर वालों कर ले सकते हैं आप अश्वगंदा तो दोस्तों बस ये वीडियो आपको अच्छी देकर क्या हूं तो दोस्तों इस्टेग्राम को फॉलो नहीं कर रखा है लिंक पिस्क्रप्स में जाके फॉलो कर लें दोस्तों और भी सोसल मेडिया की लिंक मिल जाएंगी आपको अब आउड में चैनल के तो दोस्तों मिलता हूं बाए